Okay, जब से स्मार्टफोन लॉन्च हुआ है iPhone 15 Pro and Pro Max, तब से मैंने बहुत सारे आर्टिकल पढ़े हैं इन दोनों स्मार्टफोन के बारे में कि इसमें हीटिंग इशू है। और सिर्फ आर्टिकल ही नहीं, मैंने बहुत सारे वीडियोस भी देखे हैं जिसमें लोग दिखा रहे हैं कि स्मार्टफोन बहुत ज़्यादा हीट हो रहा है। बट ज़्यादातर जो बड़े-बड़े यूट्यूबर हैं उनकी वीडियोस में मैंने ये हीटिंग इशू नहीं देखा, उन लोगों को हीटिंग इशू नहीं हो रहा था। So I was bit confuse between those YouTube videos and those article कि कौन सही कह रहा है और कौन गलत कह रहा है। And that's why I had a fear on my mind about this smartphone before buying it. But इस स्मार्टफोन को खरीदे हुए मुझे 4-5 दिन हो गए हैं और पिछले 4-5 दिनों में मैंने इस स्मार्टफोन को अलग-अलग सिनारियो में यूज़ किया हुआ है। लाइक इंडोर में यूज़ किया हुआ है, आउटडोर में यूज़ किया हुआ है, बहुत हॉट वेदर में यूज़ किया हुआ है। और इसके साथ मैंने हाई ग्राफिक्स गेम खेले हैं जैसे रेसिडेंट इविल विलेज, और ये गेम बहुत ही ज़्यादा हाई ग्राफिक्स का है, ये पी एस फाइव में आता है। और मुझे लगता है कि वर्ल्ड में दो ही स्मार्टफोन है, iPhone 15 Pro and Pro Max, जिसमें ये गेम चलता है। और इसके अलावा मैंने आसफॉल्ट 9 भी खेला है। So I think I am the right person to tell you about the heating issue of iPhone 15 Pro. So if you are new here, please subscribe the channel and if you love this video, hit the like button below. Let's get started. Okay, तो फर्स्ट हीटिंग इशू जो लोगों ने फेस किया वो स्मार्टफोन अनबॉक्स करने के बाद सेटअप करते वक्त जब उन्होंने सिम कार्ड लगाया और जब सेटअप कर रहे थे स्मार्टफोन को, तब उन लोगों को बहुत ज़्यादा हीटिंग इशू देखने को मिला। एंड यस, मुझे भी ये प्रॉब्लम देखने को मिला। बट हाँ, एक बार सेटअप करने के बाद फिर स्मार्टफोन नॉर्मल हो चुका था और फिर स्मार्टफोन नॉर्मल ही वर्क करने लगा। और दूसरा जो प्रॉब्लम था वो Instagram यूज करते वक्त। Well, that was a software related problem that has been fixed by Apple by releasing an update. तो मैं जब Instagram यूज कर रहा था तो मुझे कोई ऐसा मेजर हीटिंग इशू देखने को नहीं मिला। खैर, मैं आपको बता दूं कि मैंने iPhone 11 से लेकर 14 तक सारे स्मार्टफोन यूज़ किया हुआ है, मतलब iPhone 11, 11 Pro, 11 Pro Max, 12, 12 Pro, 12 Pro Max, 13 के भी सारे सीरीज एंड 14 के भी सारे सीरीज मैंने यूज़ किए हुए हैं। और ऑलमोस्ट सारे स्मार्टफोनों में मुझे हीटिंग इशू देखने को मिला है। अ, 14 Pro और 13 Pro में मुझे बहुत ज़्यादा हीटिंग इशू देखने को मिला था और स्टार्टिंग में इस फ़ोन में भी कुछ उसी तरीके का हीटिंग इशू देखने को मिला था और फिर अभी नॉर्मल है, वैसा कोई हीटिंग इशू देखने को नहीं मिलता है। बट जब मैं स्मार्टफोन को हॉट वेदर में लेके जाता हूँ, जहाँ गर्मी बहुत ज़्यादा रहती है और वहाँ पर यूज़ करता हूँ या फिर नहीं भी यूज़ करता हूँ, स्मार्टफोन को पॉकेट में भर के रखता हूँ, तो भी स्मार्टफोन बहुत ज़्यादा हीट हो जाता है और वो हीट आपको फील होगा। लेकिन मैंने जो फील किया है वो मैं आपको बता रहा हूँ कि मुझे लगभग 15-20 मिनट तक हीटिंग इशू देखने को मिला, उसके बाद फिर नॉर्मल हो गया और फिर हीटिंग मुझे देखने को नहीं मिला। सो, मुझे ये समझ में नहीं आया कि ये थोड़ा समय के लिए क्यों हीट हो रहा था और फिर क्यों बाद में ठीक हो गया। और नॉर्मल इंडोर में मुझे कोई ऐसा मेजर हीटिंग इशू देखने को नहीं मिला। लेकिन जब आप स्मार्टफोन को चार्ज करोगे ना, स्पेशली जब आप 10% या 5% या उससे बिलो या फिर 20% तक भी चार्ज है आपका स्मार्टफोन, और उसके बाद जब आप चार्ज करोगे ना तो 50% या 60% तक स्मार्टफोन आपका बहुत ही स्पीडली चार्ज होगा और बहुत ज़्यादा हीट करता है। बट हाँ, उसको ओवर हीटिंग नहीं कहा जा सकता है, बट फिर भी वो होल्ड करने में कंफर्टेबल नहीं होता है। मतलब हाँ, थोड़ा बहुत आपको हीटिंग इशू उस वक्त देखने को मिलेगा जब आप स्मार्टफोन को चार्ज करोगे। But again I would say कि ये ओवर हीटिंग नहीं है, क्योंकि जब भी स्मार्टफोन में ओवर हीटिंग होता है तो चाहे आप कुछ भी कर रहे हो, चाहे आप वो गेमिंग खेल रहे हो या फिर कैमरा यूज़ कर रहे हो या चार्जिंग कर रहे हो, स्मार्टफोन में आपको वार्निंग आ जाएगा कि टेम्परेचर बहुत ज़्यादा रेज हो चुका है और उस वक्त आपका जो वो काम था वो स्टॉप हो जाएगा या फिर स्मार्टफोन बंद हो जाएगा। और ये चीज़ मैंने नोटिस किया है iPhone 11 में और उससे नीचे वाले सेट में भी मैंने नोटिस किया हुआ है, बट हाँ, इस स्मार्टफोन में वैसा कोई इशू मुझे देखने को नहीं मिला है। एक और चीज़ मैंने नोटिस किया हुआ था एक बार iPhone 12 में कि जब भी आप स्मार्टफोन में कोई हेवी गेम खेलते हो ना, जैसे पबजी वगैरह, तो बहुत देर तक आप फुल ब्राइटनेस में नहीं खेल सकते हो। जैसे ही स्मार्टफोन गर्म होता है तो ब्राइटनेस डाउन हो जाता है ताकि स्मार्टफोन अपने आप को थोड़ा बहुत कूल कर सके। तो वैसा कोई हीटिंग इशू नहीं देखने को मिला है मुझे इस स्मार्टफोन में। मेरे दोस्त ने इस स्मार्टफोन में लगातार 48 मिनट तक रेसिडेंट एविल विलेज खेला है और उसमें मुझे कोई ऐसा ब्राइटनेस ड्रॉप वगैरह देखने को नहीं मिला, ओवर हीटिंग का इशू देखने को नहीं मिला। ऑल्दो स्मार्टफोन होल्ड करने में थोड़ा अनकंफर्टेबल हो रहा था क्योंकि हाँ हीट हो रहा था, लेकिन हैरानी मुझे इस बात की है कि ये जो गेम है ये बहुत ही ज़्यादा हाई ग्राफिक्स गेम है और ये स्मार्टफोन इस गेम को 120 ट्वेंटी एफपीएस पे चला रहा था और कहीं भी इतने देर तक 48 मिनट में कभी भी इस स्मार्टफोन ने ना ब्राइटनेस डिक्रीज किया और ना ही एफपीएस डिक्रीज किया। स्मूथली बटरी स्मूथ चल रहा था। हाँ, हीटिंग थोड़ा सा देखने को मिलता है, नॉर्मल जितने भी मैंने काम किए उससे ज़्यादा हीटिंग इशू मुझे देखने को मिला। बट हाँ, रेसिडेंट इविल विलेज खेलते वक्त आपको थोड़ा सा पकड़ने में स्मार्टफोन अनकंफर्टेबल होगा। और रेसिडेंट इविल विलेज खेलने के बाद मैंने खेला आसफॉल्ट 9 और जब मैं ये गेम खेल रहा था ना, मैं सच में हैरान था कि इस स्मार्टफोन में एकदम हीटिंग इशू नहीं देखने को मिला। मतलब आसफॉल्ट 9 एकदम बटरी स्मूथ चल रहा था, कोई लैग तो वैसे रेसिडेंट इविल विलेज में भी देखने को नहीं मिलता था, तो इसमें तो खैर कोई चांस ही नहीं होता है। सो बटरी स्मूथ आसफॉल्ट 9 चल रहा था और कोई भी हीटिंग इशू नहीं देखने को मिला। और मुझे लगता है कि ये फर्स्ट iPhone है जिसमें आसफॉल्ट 9 खेलते वक्त मुझे कोई भी हीटिंग इशू देखने को नहीं मिला। अभी तक मैंने जितने भी iPhone यूज किए हैं सारे में मुझे आसफॉल्ट 9 खेलते वक्त तो हीटिंग इशू देखने को मिला था, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत होता था, बट इसमें तो बिल्कुल था ही नहीं। मतलब ना के बराबर हीट होता है कोई भी नॉर्मल वर्क करते वक्त या फिर थोड़ा हाई ग्राफिक्स वर्क करते वक्त भी। ओके, अब बात करते हैं कैमरे के बारे में, क्योंकि iPhone जो है ना ज़्यादातर लोग खरीदते हैं वो कैमरा के लिए और कैमरे में भी स्पेशली फोर की वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए। यस, फोर की वीडियो रिकॉर्डिंग इस स्मार्टफोन में बहुत अच्छा आता है और सिनेमैटिक video भी बहुत अच्छा रिकॉर्ड कर लेता है। इनफैक्ट ये भी video जो आप देख रहे हैं इसी स्मार्टफोन से रिकॉर्ड हो रहा है और फोर के ट्वेंटी फोर एफ पी एस में रिकॉर्ड हो रहा है। और इस video को रिकॉर्ड करते वक्त मैं बार बार स्मार्टफोन को टच करके जाके देख भी रहा हूँ तो मुझे हीटिंग इशू जैसे मेजर हीटिंग प्रॉब्लम जैसे देखने को मिले थे मुझे iPhone 13 pro में, वैसा कोई हीटिंग इशू देखने को नहीं मिला है।
ठीक है, थोड़ा बहुत हीट होता है बट हाँ मैनेजेबल है। आ, ऐसा नहीं कि होल्ड करने में आपको दिक्कत होगी, उतना चलता है। तो थोड़ा बहुत मुझे हीटिंग इशू देखने को मिला है, बहुत ज़्यादा नहीं। बट हाँ, अगर आप टेन एटी video रिकॉर्ड करोगे तो उसमें बहुत कम हीट होता है, ना के बराबर। सो, अगर फाइनल वर्डिक्ट की बात करूँ तो इस स्मार्टफोन में मुझे हीटिंग इशू देखने को नहीं मिला है। हाँ, जब ये स्मार्टफोन लॉन्च हुआ था तो कुछ बग्स थे जिसकी वजह से हीटिंग इशू देखने को मिलता था, बट मैंने जब से ख़रीदा है सिर्फ और सिर्फ मुझे रेसिडेंट इविल विलेज में थोड़ी बहुत हीटिंग इशू देखने को मिले, और हाँ चार्जिंग करते वक्त नियर अबाउट 60% तक मुझे हीटिंग इशू देखने को मिले हैं, और उसके बाद फिर स्मार्टफोन नॉर्मल हो जाता है। और वो एक नॉर्मल चीज़ है, बहुत ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है उससे, क्योंकि कोई भी स्मार्टफोन जब आप चार्ज करोगे ना तो स्टार्टिंग में थोड़ा बहुत हीट होता है और उसके बाद फिर ड्रॉप डाउन हो जाता है। खैर, चार्जिंग से रिलेटेड भी video आने वाली है, स्मार्टफोन बैटरी ड्रेन कैसे करता है उस पर भी video आने वाली है, सो सब्सक्राइब फॉर दैट। बाकी ये video कैसा लगा प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट में बताओ, और फिर इस iPhone 15 Pro के बारे में आपको क्या जानना है वो भी आप नीचे कमेंट करके बताओ ताकि मैं डेडिकेटेड video बना सकूं। बाकी thank you so much for watching this video. If you like this video please hit the like button below and don't forget to subscribe the channel. That's all about this video. सलाम, my name is Shakir and I will see you in the next one.